Hello everyone, welcome to Drishti Judiciary. I am Nivedita Raje और आज के एपिसोड में हम अपने IPC और BNS के एनालिसिस को आगे ले जाएँगे। तो पहले जो IPC में विमेन और चिल्ड्रन को प्रोटेक्ट करते हुए ऑफेंसेस थे या उनके अगेंस्ट जो ऑफेंसेस थे वो पूरे IPC में स्कैटर्ड थे, ठीक है। कोई एक पर्टिकुलर चैप्टर या पार्ट नहीं था जो सिर्फ विमेन और चिल्ड्रन से डील कर रहा था और उनके अगेंस्ट ऑफेंसेस को पनिश कर रहा था। BNS में इस पोजीशन को चेंज किया गया है और विमेन और चिल्ड्रन के अगेंस्ट जितने भी ऑफेंसेस थे और जो ऐड किए गए हैं उनको एक ही चैप्टर में कंसोलिडेट कर दिया है और वो चैप्टर है हमारा नया chapter 5, which is offences against women and children. तो ऑफेंसेस जैसे कि आप देख सकते हैं हर चैप्टर में कोई ना कोई ऑफेंस था, specially in offences against body जिसमें वुमेन के और offences against, offences against marriage और offences of marriage relating to marriage. तो सेक्शन 228 ए, तीन, 304 बी, 312, 318, ये, ये स्पेसिफिकली वो सेक्शंस हैं जो वुमेन के अगेंस्ट हैं या चिल्ड्रन के अगेंस्ट हैं, माइनर गर्ल्स के अगेंस्ट, ठीक है। तो इन सबको एक ही जगह पे कर दिया है जिससे कि एक प्रॉपर कंसोलिडेशन आ जाए, एक यूनिफॉर्मिटी और क्लैरिटी आ जाए इन ऑफेंसेस के चलते। तो क्या-क्या चेंजेस हैं, मतलब ऑब्वियसली पुराने जो ऑफेंसेस हैं उन्हें इम्पोर्ट किया गया है, तो कौन से वो सेक्शंस हैं जिन्हें एज इट इज इम्पोर्ट कर लिया है और कौन से वो सेक्शंस हैं जिनमें कुछ चेंज इंट्रोड्यूस किया है। Let us start. अब पहला जो सेक्शन था 375, वो अब है section 63। सेक्शन 375 IPC में रेप को डिफाइन करता था और उसी सेक्शन का एक एक्सेप्शन नंबर 2 था जो कहता था कि if a wife is less than 15 years of age only then a sexual activity against her would be rape, not otherwise. तो एक पत्नी या बीवी जो 15 साल से कम उम्र की है उसको अगर एक हस्बैंड सेक्सुअल एक्ट से सब्जेक्ट करता है तो वो रेप है, अदरवाइज अगर वो 15 साल से ऊपर है और वो बीवी है तो इन दोनों के बीच का सेक्सुअल रिलेशन रेप की कैटेगरी में नहीं आता। मतलब IPC मैरिटल रेप को पनिश नहीं करता था। अब मैरिटल रेप को स्पेसिफिकली BNS भी पनिश नहीं कर रहा है, लेकिन ये जो 15 इयर्स का जो एज था इसको BNS ने चेंज कर दिया है।
तो जो नया सेक्शन है section 63, वो कहता है any sexual act against the wife who is less than 18 years of age would amount to rape. तो वही कि माइनर का कंसेंट कंसेंट नहीं है, तो अगर हस्बैंड भी एक 18 साल से कम लड़की के साथ सेक्सुअली इन्वॉल्व होता है और भले ही उस पत्नी की या वाइफ की कंसेंट के साथ होता है, तो भी IPC उसे, सॉरी BNS उसे कंसेंचुअल सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं कंस्ट्रू करेगा, उसे रेप ही माना जाएगा। ठीक है, तो this is what it is. Sexual intercourse और sexual acts by a man with his own wife, the wife not being under the age of 18। 18 से अबव अगर सेक्सुअल एक्ट है तो वो कंसेंट के साथ या कंसेंट के बिना it will not be rape. ठीक है, चलो अगला चेंज क्या है। पहले कोई भी ऐसा ऑफेंस नहीं था जहां पे झूठा वादा करके सेक्सुअली एंगेज हो गया कोई और उसे उसकी सजा दी गई। ठीक है, हालांकि रेप को कई बार बहुत सारी सिचुएशंस में, इंस्टेंसेस में कोर्ट्स ने ही इंटरप्रेट किया है टू मीन कि अगर डिसीट में कंसेंट लिया गया है तो वो कंसेंट नहीं माना जाएगा। और कंसेंट की जो डेफिनेशन IPC में दी हुई थी वो भी कहीं ना कहीं इस चीज़ का जिक्र करती थी कि भाई इस सिचुएशन में कंसेंट कंसेंट नहीं है, तो फ्रॉड और डिसीट में भी अगर कंसेंट दिया है तो वो कंसेंट नहीं है, राइट। तो कंसेंट की डेफिनेशन को रेप की डेफिनेशन के साथ पढ़ते थे और फिर अगर किसी डिसीट में या किसी फ्रॉडुलेंट या चीट करने के इरादे से सेक्सुअल एक्टिविटी की है तो उसे रेप मान लेते थे। लेकिन हर जगह इस चीज को कंस्ट्रू या इंटरप्रेट करना मुश्किल होता था। अब BNS में इस पर्टिकुलर एक्ट को प्रॉपर सेपरेट ऑफेंस बना दिया गया है। तो if a man gets involve with a woman in a sexual relation under a deceit, और वो डिसीट किसी भी तरह का हो सकता है कि मैं तुमसे शादी करूंगा या you know it mention specifically whoever by deceitful means और by making a promise to marry a woman, शादी का वादा देकर या शादी के झूठे वादे पर अगर एक आदमी एक लेडी के साथ सेक्सुअली इन्वॉल्व होता है और उसका जो वादा था वो झूठा था, मतलब वो इसे पूरा करने का कोई इरादा नहीं रखता था, तो उसके एक्ट को सेपरेटली पनिश किया जाएगा and it shall be punished with imprisonment for a term which may extend to 10 years. और इसे बहुत सिवियरली पनिशेबल बनाया है कि धोखे के साथ अगर किसी लड़की का फायदा उठा लिया गया है या किसी लड़की को सेक्सुअल एक्टिविटी में सकम करवा दिया गया है तो उस लड़के को 10 साल तक की सजा हो सकती है।
ठीक है, अब रेप में इस तरह का कोई प्रोविजन नहीं था, but BNS you know makes a conscious effort to make sure कि लड़कियों को धोखे से फिजिकली एक्सप्लॉइट ना किया जाए। तो this is a very good attempt जिससे काफ़ी सारी जो सोसाइटी में जो चल निकला है ये शादी का वादा काफ़ी पहले से एक्चुअली चल रहा है, ये रिलेटिवली कम हो जाना चाहिए क्योंकि पेनल्टी बहुत सीवियर है इस ऑफेंस। ठीक है, तो ये एक नया ऑफेंस इंट्रोड्यूस हुआ है और ये सेक्शन है सेक्शन 69। ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। 376 डी ए जो कि गैंग रेप को पनिश करता था, लेकिन ये गैंग रेप को सिर्फ एक एज ग्रुप में पनिश करता था। So punishment for gang rape against a girl और under the age of 16, right? So punishment for gang rape on a woman under 16 years of age. तो इसकी पनिशमेंट काफ़ी सीवियर थी। इसे बाद में निर्भया के बाद जो 2018 में जो अमेंडमेंट आए, 2013, आई एम सॉरी, 2013 में जो अमेंडमेंट आए थे उनमें इस सेक्शन को ऐड किया गया था। ठीक है, तो when a woman under the age of 16 is raped by a gang और वन और मोर पर्सन, गैंग एक से ज़्यादा है, ठीक है, सो इफ अ लेडी और a girl under 16 was raped by more than one person, it would be a gang rape. In furtherance of a common intention shall be deemed to have committed the offense of rape. और इसका imprisonment था, imprisonment for life, जो कि remainder of that person's natural life, मतलब लाइफ इम्प्रिजनमेंट का एक सर्टेन डेफिनेशन दे रखा था ipc में, life imprisonment would mean 14 years. तो लाइफ इम्प्रिजनमेंट का मतलब ये नहीं कि आदमी सारी जिंदगी जेल की सलाखों के पीछे है। ipc के हिसाब से लाइफ इम्प्रिजनमेंट मैक्सिमम 14 साल तक जा सकता है, मतलब जज के पास डिस्क्रेशन है लाइफ इम्प्रिजनमेंट की 14 साल की सजा देने का। ठीक है, it would mean 14 years maximum, इससे ज्यादा नहीं हो सकता था वो। लेकिन इसमें लाइफ इम्प्रिजनमेंट के मीनिंग को थोड़ा सा चेंज कर दिया और इस सेक्शन और दो तीन सेक्शंस थे इस तरह के, उसमें life imprisonment would not mean 14 years but would actually mean what it is, life imprisonment, imprisoned for life. मतलब वो जितनी भी जिंदगी उसकी बाकी है वो जेल में ही कटेगी, वो जेल में ही मर जाएगा। ठीक है, तो this was added. Provided that such fine is just and reasonable, उस फाइन भी लगेगा और मेडिकल एक्सपेंसेस, रिहेबिलिटेशन, विक्टिम का सब कुछ प्रोवाइड करना पड़ेगा। काफी सीवियर पेनल्टी थी, अच्छा अटेम्प्ट था, लेकिन BNS ने इसको चेंज कर दिया है और सेक्शन 70 क्लॉज ए सिर्फ 16 इयर्स एंड अंडर की वुमेन पर गैंग रेप पनिश नहीं कर रहा है, इसका कॉरस्पॉन्डिंग section 70 in general gang rape को पनिश कर रहा है और ज्यादा सिवियर पेनल्टी के साथ।
राइट। तो 70A talks about gang rape in general by one or more person against a woman, ठीक है, जस्ट अ वुमन, और वो वुमन कोई भी हो सकती है। तो यहाँ एक स्पेसिफिसिटी थी कि भाई 16 साल से कम का पनिशमेंट है, ये एक जनरल है कि gang rape on a woman, चाहे वो किसी भी उम्र के आंकड़े में आए, उसका जो पनिशमेंट होगा वो मिनिमम 20 इयर्स होगा और maximum imprisonment for the entire life होगा। ये है चेंज, ठीक है। But which may extend to life, which shall mean imprisonment for the remainder of a person's natural life. बाकी सब कुछ सेम रहता है, वही प्रोवाइजो जो है कि भाई फाइन जस्ट एंड रीजनेबल होगा, अनरीजनेबल फाइन आप, अ, अक्यूज से एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते। सिमिलरली अक्यूज की जिम्मेदारी है, स्टेट की भी जिम्मेदारी है कि प्रॉपर मेडिकल एक्सपेंसेस और रिहेबिलिटेशन भी प्रोवाइड करवाए जाएं, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। Section 376 D B, punishment for gang rape on a woman under the age of 12, मतलब एक छोटे बच्चे पर gang rape under the age of 12 was, uh, introduced again in, in the year 2013, मतलब 2013 का जो अमेंडमेंट आया था उससे इंट्रोड्यूस किया गया। तो 12 साल से कम बच-, जो बच्चा है जिस पे गैंग रेप कमिट किया जा रहा है उसकी पनिशमेंट इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ होगी, मतलब लाइफ के लिए, पूरी जिंदगी के लिए इम्प्रिजनमेंट, या फिर डेथ भी हो सकता है, ठीक है। तो डेथ का पनिशमेंट प्रिस्क्राइब करता है ipc में बहुत सारे ऑफेंसेस नहीं थे, कुछ ही थे, जैसे मर्डर हो गया, एक 364A था, राइट। लेकिन जो नया अमेंडमेंट आया 2013 का, उसमें डेथ की पेनल्टी के साथ कुछ नए सेक्सुअल ऑफेंसेस को इंट्रोड्यूस किया गया। अब ये जो 376 डी बी था, ये particular, again particular age group के लिए आया। 376 डी ए भी पर्टिकुलर एज ग्रुप के लिए ही आया था, इसको चेंज किया है। और section 70 clause 2 women under the age of 18 को टारगेट करता है। तो 71 जो है वो वुमेन अबव 18 को प्रोटेक्ट कर रहा है, और 70 क्लॉज 2 जो है वो women in general below 18 को प्रोटेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो 71 और 72 में एज बैरियर को थोड़ा और जनरलाइज करने की कोशिश की गई है। गैंग रेप सिर्फ एक छोटे बच्चे पर नहीं हो सकता, गैंग रेप किसी भी उम्र की औरत पर हो सकता है। आपको इन जनरल पूरी विमेनहुड को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। तो सेक्शन 70 जो है वो सेक्शन 2013 की इसी एक अनोमली को पूरी तरह से करेक्ट करता है। वो अपनी प्रोटेक्शन के अम्ब्रेला में सारी विमेन को under all age group protection दे दे रहा है। So it's a very good section, right? So section, like I said, section 70 clause 1 protects women against gang rape above the age of 18. Section 70 clause 2 protects women under the age of 18, right? Punishment shall be punished for life. Punishment वही है, uh, remainder of a person's life or with death. तो माइनर पे गैंग रेप डेथ पे पनिशेबल है, मतलब माइनर गैंग रेप की सजा डेथ भी हो सकती है, ठीक है। और बाकी लाइफ इम्प्रिजनमेंट तो है ही, and not just a child below the age of 12। मतलब वो अभी भी प्रोटेक्टेड है, हर कोई 18 साल से कम उम्र, कम उम्र का हर बच्चा इस प्रोटेक्शन से अब एंटाइटल्ड है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं 354B। 354B was basically assault with an intent to disrobe. तो एक आदमी अगर असॉल्ट कर रहा है, everyone understands the meaning of assault, right? तो असॉल्ट इज बेसिकली, अगर टॉर्ट की डेफिनेशन को इंपोर्ट करें तो assault is basically an act that causes an apprehension, uh, to a person कि उस पर एक अटैक होने वाला है, ठीक है। तो बैटरी का पहला स्टेप, तो कोई एक्ट जो एक एप्रीहेंशन कॉज करे कि आपको चोट लगने वाली है थोड़ी या ज़्यादा, वही असॉल्ट है, ठीक। तो यही 354 भी उसी तरह के असॉल्ट की बात कर रहा है कि एक आदमी कैसा एप्रीहेंशन क्रिएट करता है एक लेडी के दिमाग में कि वो उसे मारेगा, पीटेगा, चोट लगाएगा, किल कर देगा, जो भी करेगा, और वो ये असॉल्ट, वो एप्रीहेंशन क्रिएट इसलिए कर रहा है because he wants that woman to disrobe, to remove her clothes. तो ये स्पेसिफिकली पनिश था सेक्शन 304 बी में। जो इसकी टर्मिनोलॉजी थी वो प्रोटेक्शन ओनली अगेंस्ट मैन देती थी, मतलब this offence was punishable, uh, you know, और punishing the acts of a man only. तो अगर एक आदमी करे ऐसा तो ही उसे पनिशमेंट मिलेगा। अब, अब के टाइम में जब क्राइम का जो, अ, यू नो कमीशन है वो काफ़ी डाइवर्स हो चुका है, और क्राइम सिर्फ एक, you know, it's not just something that a man does. I mean in an ideal society one would definitely want to believe that, या फिर किसी फेमिनिस्ट सोसाइटी में ये आदमी ही तो क्राइम करता है, बट ऐसा नहीं होता।
ठीक है, वुमेन क्रिमिनल्स भी होते हैं और अब थर्ड जेंडर भी प्रॉपरली रिकॉग्नाइज कर लिया गया है। इनफैक्ट BNS में भी ही में थर्ड जेंडर को इंक्लूड किया गया है, राइट। तो अब जब हम एक जनरलाइज्ड ऑफेंस की बात कर रहे हैं, proper consolidation, proper alignment with the modern world and thought process, तो हमें इस चीज़ को भी कंसिडर करना पड़ेगा कि एक लेडी को डिसरोब करने का इंटेंट किसी का भी हो सकता है, ठीक है, सिर्फ एक आदमी का नहीं हो सकता। और असॉल्ट भी उस इंटेंशन को एग्जीक्यूट करने के लिए कोई भी इंसान कर सकता है, irrespective of the gender, right? And that is exactly what the change is. So section 354B is now section 76 और any man को replace कर दिया है whoever ने। तो कोई भी अगर एक woman को, this has become gender neutral against everyone, but it still only protects a woman. ठीक है, ये gender neutral protection point of view से नहीं हुआ है, पनिशमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से हो गया है, ठीक है। तो whoever assaults or uses criminal force to any woman or abets such act, अब abetment भी है इसमें, obviously ये, अ, पहले से ही था abet such act, क्योंकि बहुत सारे इंस्टेंसेस ऐसे आए जहाँ पे women ने, अ, you know facilitate किया है, जैसे जब ट्रैफिकिंग वगैरह या फिर ये जो ब्रॉथल्स हुआ करते थे प्रोस्टिट्यूशन के लिए, या फिर you know these, uh, areas where women used to dance, तो इस तरह के एरियाज में जो भी कुछ होता था उसे फैसिलिटेट करने वाली मैडम्स ही हुआ करती थी, है ना। आपने मूवीज वगैरह में देखा होगा। तो उन मैडम्स को पनिश करने के लिए ज़रूरी था कि इसे थोड़ा सा एक्सपैंड किया जाए। हालाँकि IPC की स्कीम फिर भी उन मैडम्स को पनिश नहीं कर रही थी, because it was very strictly punishing a man who is doing something like that. But here it has become gender neutral, so whoever does this or commits an assault or a criminal force with an intention that a woman disrobes, या फिर वो इस तरह की एक्ट को अबेट करता है with the same intention that the woman disrobes, would be punished under the offense section 76, assault or criminal force with the intent to disrobe a woman. ठीक है, तो like I said, from the protection point of view, it is still only limited to women. From punishment point of view, it punishes everyone irrespective of their gender. So this is the change. It is a good, necessary change. Punishment remains the same. पहले भी 7 साल की सजा हो सकती थी, अभी भी हो सकती है, ठीक है। 3 से 7 साल तक का पनिशमेंट है इसमें। Okay, moving on.
498 A, enticing or taking away or detaining with criminal intent a married. तो एक मैरिड लेडी को अगर किसी ने बहला फुसला के एंटाइस करके वो उसे ले जाता है अब उसके हस्बैंड से दूर, जो 498 था वो यही कह रहा था, it was not exactly adultery but it was you know sort of resonating the principle that adultery originally embodied, right? So whoever entices, entices का मतलब होता है बहलाना फुसलाना, तो entices a married woman, uh, and takes her away from her husband, ठीक है, तो from her husband और from any person जिसके केयर में उसके हस्बैंड ने उसे छोड़ा हुआ है विद एन इंटेंशन कि वो उसके साथ सेक्सुअली इन्वॉल्व होगा, और वो उसे डिटेन कर लेता है या छुपा लेता है इसी इंटेंशन से कि मैं इसके साथ सेक्सुअली इन्वॉल्व होऊँगा, तो he will be liable under section 498, ठीक है। तो ये सिर्फ एक शादीशुदा औरतों और लेडी को प्रोटेक्ट करता था। अब इसमें एज विंडो नहीं दे रखा, ये जनरली जो था आया ही इसलिए क्योंकि कॉलोनियल एरिया एरा में जब ये लॉ आया था, इंडियन सोसाइटी में खैर ये चीज़ आज भी थोड़ी सी चल ही रही है। 1860s में, 1800s में लड़कियों की शादी बहुत जल्दी हो जाया करती थी, ठीक है। इनफैक्ट चाइल्ड मैरिज प्रोहिबिशन जो कि 1960s में आया, तब तक ये ट्रेंड बहुत चलता हुआ था कि जल्दी से शादी कर देते थे, जैसे ही you know a girl attains puberty शादी कर दो उसकी, because the purpose of her is now into use, मतलब जिस काम के लिए वो है which is reproduction, it is now active. ये बहुत ही छोटी बात है लेकिन this is what it is, ये सोसाइटी की रियलिटी थी, ठीक। तो अब वो जो ले, लेडी है तो कम उम्र की है, she is you know enticable, मतलब उसे बहलाया फुसलाया जा सकता है। अ, और उस टाइम पे लेडीज़ को या फीमेल्स को पढ़ाते लिखाते भी नहीं थे, तो जब you know a person is not educated, male और female, they have, they are more prone to impression और इन्फ्लुएंस। उन्हें बेवकूफ़ बनाना, उन्हें धोखा देना, उन्हें बातों में ले आना रिलेटिवली इजी है, क्योंकि उनके पास वो अवेयरनेस या वो कॉग्निटिव फैकल्टी नहीं है जो उन्हें सही गलत के बीच में अंतर समझने पर, अ, केपेबल बनाए, समझने के लिए केपेबल बनाए। तो अब इस तरह की सोसाइटी थी जो एक वेल अवेयर एजुकेटेड सोसाइटी नहीं थी, specially in relation to women, तो उसमें इस तरह के ऑफेंसेस ना बहुत कॉमन थे, ज़रूरी था इस तरह का एक सेक्शन क्रिएट करना। और लोग जो थे वो नौकरी की तलाश में, कामकाज की तलाश में बाहर जाया ही करते थे, तो अपनी छोटी बीवियों को साथ नहीं ले जाते थे अपने घर वालों के, अ, उसमें केयर में छोड़ दिया करते थे, which is where it all started. किसी ने बहलाया फुसलाया, छोटे बच्चे को ले गया या फिर छोटी लड़की को ले गया, फिर उसके साथ सेक्सुअली इन्वॉल्व हो गया। तो वुमेन प्रॉपर्टी के कंसेप्ट को तो एम्बॉडी करती ही थे। It was a huge dishonour to family और black mark against the name of the family. So of course this was, uh, you know made punishable. अब मुझे लगा था कि अडल्टरी क्योंकि हटा ही दिया था IPC से भी, तो इस तरह का ऑफेंस नहीं होगा, लेकिन है, ठीक है। तो offence on the similar line is in Bharatiya Nyaya Sanhita also, because we cannot assume in this particular society that still every lady is, you know, mature and literate and fully completely aware. अभी भी शायद इस तरह के ऑफेंस या कमीशन का स्कोप है और इसलिए इस सेक्शन का एक सर्टन स्पिरिट रिटेन किया गया है। लेकिन ये जो प्रॉपर, ये जो फ्रेज था, particular phrase from the man और from any person having the care on her or behalf of that man. Man here refers to her husband. तो उसके हस्बैंड से दूर ले जाता है, जैसे किडनैपिंग नहीं है, entices from the guardian, मतलब legal care of the guardian. तो गार्डियन की केयर से अगर कोई आदमी आपको दूर ले जाता है, वो किडनैपिंग है। That is what kidnapping is. Kidnapping is still that. यहाँ पे भी अगर हस्बैंड से कोई आपको दूर ले जाता है तो इन इटसेल्फ ये एक ऑफेंस है, लेकिन उसमें इंटेंशन यही होना चाहिए कि सेक्सुअल रिलेशन का इंटेंशन था। अगर कोई और बात है यू नो, तो फिर of course it is not punishable under section 498 A. It might be kidnapping of course if the girl is a minor, otherwise not. तो, uh, फ्रॉम द मैन या फिर उस आदमी ने जिसकी केयर में उसे छोड़ रखा है, रिलेटिव हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इस पर्टिकुलर फ्रेज को रिमूव कर दिया गया है और इसे एक जनरल सेक्शन बना दिया गया है। So whoever takes or entices away any woman, अब वुमन में कोई एज बैरियर भी नहीं है, 498 ए में भी नहीं था, 498 में भी नहीं था। Who is and whom he knows or has reason to believe to be the wife of any other man, कि भाई वो जिसे मैं ले जा रहा हूँ एंटाइस करके, she is a wife of another man, ये शादीशुदा लेडी है, उसे वो ले जाता है। वो किसकी कस्टडी में थी, किसके साथ थी, किसके साथ नहीं थी, अकेली थी, इस चीज को रिमूव कर दिया गया है। वो बस उसे ले जाता है, that is it, that is what the section says. ठीक है। Uh, with the intention that she may have illicit intercourse with that person or conceals or detains her with the same intention. तो सजा 2 साल तक की हो सकती है, राइट। तो ये जो गार्डियनशिप जो ये, अ, सेक्शन कहीं ना कहीं मैनिफेस्ट करता था, you know, advocating the idea of child marriage which was quite prevalent at that age and time, यहाँ पे इसको पूरी तरह से रिमूव कर दिया है। तो she doesn't necessarily have to be with anyone in order to be enticed. It is completely functional even if the woman is alone. ठीक है, just needs to be married and to be enticed or taken away. Okay, चलो अच्छा, अब आते हैं हम चिल्ड्रन के ऑफेंसेस। अब अगर आपको याद हो अबेटमेंट, राइट, सेक्शन, अ, 107 से लेकर सेक्शन 120 तक जाता था अबेटमेंट। अब उसमें अबेटमेंट के बहुत सारे फसेट्स थे। सेक्शन 107 अबेटमेंट को इन जनरल डिफाइन कर रहा था, सेक्शन 108 अबेटमेंट के कुछ फसेट्स को डिस-, अ, डिस्क्राइब करता था विद वेरियस एक्सप्लेनेशंस। ठीक है, तो अब जो अबेटमेंट है उसमें थोड़ा सा चेंज किया गया है और बच्चों को भी इसके कैटेगरी में डाला गया है। मीनिंग देयर बाय कि अगर कोई आदमी एक बच्चे को हायर करता है, एंगेज करता है या फिर एम्प्लॉय करता है उससे एक क्राइम कमिट करवाने के लिए, तो वो एक ऑफेंस होगा। इस तरह का कोई स्पेसिफिक ऑफेंस नहीं था IPC में जो पर्टिकुलरली अबेटमेंट टू चिल्ड्रन को पनिश करे या वो उस अबेटर को पनिश करे जो एक बच्चे के थ्रू क्राइम के कमीशन को अबेट करवा रहा है। By a general broad interpretation, it could have been made punishable under section 107, but otherwise there was no specific section that talked about it. However, in BNS, there's a particular section which is section 95. It specifically says whoever hires, employs or engages any child. अब child की definition को कहाँ से import किया जाएगा? This is something which needs to be clarified. ठीक है, child क्योंकि बहुत सारे acts में defined है और IPC में child word का use नहीं था, right? The word that was used to, uh, you know, clarify the age of the person was just referring them as a minor or specifying the age window. बच्चा मतलब child को कहीं पे भी mention नहीं किया गया था। लेकिन BNS में मैं और आगे बढ़ूँगी तो आपको क्लियर होगा कि BNS में जितने भी ऑफेंसेस थे जो माइनर्स के अगेंस्ट थे, उनमें माइनर्स को रिप्लेस करके the word child is now use. अब इस चाइल्ड की डेफिनेशन BNS में तो दे नहीं रखी है, तो ये कहाँ से इंपोर्ट की जाएगी? What would be child, how would the child be defined, इसको आगे डिस्कस करते हैं, पहले पढ़ लेते हैं। तो अगर कोई एक बच्चे को एंगेज, एम्प्लॉय या हायर करता है to commit an offence, that person और that abettor shall be punished with the इम्प्रिजनमेंट जो मिनिमम तीन साल का होगा और दस साल तक जा सकता है फाइन के साथ। और जो ऑफेंस उसने अबेट करवाया था, अगर वो कमिट हो जाता है तो उसे वही सजा मिलेगी जो कि ओरिजिनल क्रिमिनल को मिलती। अब इसमें बहुत सारे इंटरप्रिटेशंस हैं। अगर बच्चा छोटा है, जैसे सात साल से छोटा है, तो 108 जिस एक्सप्लेनेशन को कंटेन करता था कि मतलब अगर एक इनकेपेबल, लीगली इनकेपेबल व्यक्ति से ऑफेंस करवाया जाता है तो भी पनिशमेंट है। Just because an offence is abetted by a legally incapable person doesn't mean the abettor is not liable. Abetment in, is an offense itself. तो अगर एक सात साल के बच्चे से ए मर्डर करवा देता है तो उस सात साल के बच्चे को मर्डर की सजा नहीं मिलेगी, लेकिन क्योंकि तुमने मर्डर करवाया तो तुम्हें मर्डर की सजा मिलेगी। That is what section 108 explanation contained. तो यहाँ पे भी जब कंस्ट्रू किया जाएगा, क्योंकि चाइल्ड की डेफिनेशन तो ब्रॉड है, है ना, पॉक्सो के हिसाब से 18 साल से नीचे का हर व्यक्ति चाइल्ड है, तो अगर उसी डेफिनेशन को इम्पोर्ट किया जाता है तो प्रोविजंस जो हैं वो चेंज होंगे। फॉर एग्जाम्पल सात साल से अगर नीचे है तो डोली इनकपेक्स का जो डिफेंस है वो लगेगा, जो BNS में बिल्कुल उसी तरह से दे रखा है। मतलब उस बच्चे को कोई सजा नहीं मिलेगी, लेकिन अबेटर को सजा मिलेगी एज एन अडल्ट। अगर सेवन टू ट्वेल्व ईयर्स की विंडो है तो डोली कपेक्स का डिफेंस आएगा, मतलब मेंटल फैकल्टी को समझा जाएगा कि वो बच्चा समझ रहा था कि उससे क्या करवाया जा रहा है एटसेट्रा, ठीक है। और उस मैच्योरिटी के बेसिस पे डिटरमाइन किया जाएगा कि अबेटेड को पनिशमेंट देना चाहिए या नहीं। और अगर वो 12 साल से ऊपर है और 18 साल से नीचे है तो वो जूवी की डेफिनेशन में आ जाएगा, जूविनाइल, राइट। तो अगर उसने ऑफेंस किया है तो ऐसा नहीं कि उसे सजा ही नहीं मिलेगी, उसे पनिश किया जाएगा, but as a juvenile punish किया जाएगा। हाउएवर जो अबेटर था, if he was an adult he would be punished in the same manner, उसे वही सजा मिलेगी जो ऑफेंस में दे रखी है। Whereas the child would be punished according to which age group he falls into. सात साल से नीचे कोई पनिशमेंट नहीं, सेवन टू ट्वेल्व सब्जेक्टिव डिपेंड करेगा मैच्योरिटी लेवल एटसेट्रा पे, ट्वेल्व टू एटीन जुवेनाइल, ठीक है। I hope ये क्लियर है। अब आता है 366 A procuration of minor girl. तो कोई भी अगर एक माइनर गर्ल को इंड्यूस करता है एक जगह से दूसरी जगह जाने को, ये बेसिकली किडनैपिंग ही था, ठीक है। तो एक माइनर गर्ल को who is under the age of 18, अब यहाँ पे देखो minor girl under the age of 18, अब सिर्फ गर्ल चाइल्ड को प्रोटेक्शन मिल रहा है यहाँ पे, only girl child, girl minor को, एक बॉय माइनर को कोई प्रोटेक्शन नहीं देता था 366 ए या IPC. IPC इनफैक्ट इस चीज को सिवाय 377 के कंसिडर ही नहीं करता था कि ऑफेंस लड़कों के खिलाफ भी हो सकते हैं। मैं ये नहीं कह रही कि वो BNS बहुत अच्छे से कवर कर रहा है, लेकिन हाँ बच्चों की कैटेगरी में तो उसने इस अटेम्प्ट को या इस फॉली को पूरी तरह से रिमूव कर दिया है। ठीक है, अडल्ट मैन के लिए BNS कोई प्रोटेक्शन नहीं लेकर आया है, बट चिल्ड्रन के लिए प्रोटेक्शन अच्छी खासी इंट्रोड्यूस की गई है। तो 366A सिर्फ माइनर माइनर गर्ल को प्रोटेक्ट करता था जिसे किडनैप कर लिया गया है, who has been taken from one place to another, ठीक है, विद द इंटेंट या फिर विद द नॉलेज कि उसे फोर्स किया जाएगा या सिड्यूस किया जाएगा to illicit intercourse with another person. अब इसकी सजा 10 साल तक हो सकती थी। चेंज हुआ है 366A से, ये सेक्शन अब 96 है। Talks about the same principle, again procuration of a person or you know a person who is not an adult for the same or with the same intention, illicit intercourse. लेकिन अब ये जो पर्सन है ये सिर्फ एक माइनर गर्ल नहीं है, इट इज अ चाइल्ड। तो चाइल्ड में बॉय भी है और गर्ल भी है, mind you. So the protection that 366A provided only to minor girl is now available against a child in general, girl or a boy. ठीक है, अगर हम इंटरप्रिटेशन के पर्सपेक्टिव से समझें तो मुझे लगता है कि एक यूनिफॉर्मिटी के लिए माइनर को रिप्लेस करके चाइल्ड को इंट्रोड्यूस कर दिया गया है, so that every child is protected under the offence और अंडर द सेक्शन। अब चाइल्ड तो बच्चा, लड़का भी है लड़की भी है, भाई 18 साल से जो भी नीचे है वो बच्चा ही है, ठीक है, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, है ना। तो अब ये चाइल्ड की डेफिनेशन सिंस IPC में नहीं है, मुझे लगता है क्योंकि हम ऑफेंसेस की बात कर रहे हैं, क्रिमिनल एक्ट्स की बात कर रहे हैं, तो इस डेफिनेशन को पॉक्सो से इम्पोर्ट किया जाएगा, ठीक है। तो पॉक्सो से हो सकता है इसे इम्पोर्ट किया जाए फॉर मोर क्लैरिटी। अब यही है कि भाई आपका इंटेंशन क्या है, पॉक्सो का सेम वही इंटेंशन है जो BNS का है, चिल्ड्रन को प्रोटेक्शन देना, और पॉक्सो भी यही करता है कि बच्चों को एक्सप्लॉयटेशन से बचाना, और यहाँ पे भी डिफरेंट तरह के और प्रोटेक्शंस दिए जा रहे हैं, किडनैपिंग से बचाना, एक्सप्लॉयटेशन से बचाना, एटसेट्रा, राइट। तो अब child child similar definition import करेगा, इस तरह से लॉ में या इंटरप्रिटेशन में एक यूनिफॉर्मिटी आ जाएगी। जब पॉक्सो जिस बच्चे की बात कर रहा है या जिस बच्चे को पॉक्सो प्रोटेक्ट कर रहा है, उन्हीं बच्चों को IPC भी प्रोटेक्ट कर रहा है। मतलब प्रोटेक्शन इन जनरल जहां पे भी दी जा रही है वो माइनर गर्ल या बॉय को या माइनर 16, 12 एटसेट्रा को नहीं दी जा रही है, बच्चे को दी जा रही है, चाइल्ड को दी जा रही है। तो all the legislations across the country would have the similar import child in general, जिससे ओवरऑल सभी बच्चे प्रोटेक्ट किए जा सकें। इसीलिए BNS को और थोड़ा सा जो करंट लेजिस्लेशन है उनके अकॉर्डिंग अलाइन किया गया है। करंट लेजिस्लेशन में भी वर्ड चाइल्ड ही यूज करता है if the legislation aims to protect a child. और चाइल्ड की डेफिनेशन वही है जो माइनर की जनरल क्लॉजेस एक्ट में थी, every person under the age of 18 is a child, ठीक है, and that child is entitled to protection under BNS properly, ठीक है। अब ये पूरी तरह से जेंडर न्यूट्रल हो चुका है प्रोटेक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से ओनली। ओके, तो everything remains the same except except the word the age of 18 years child, minor girl और एज ऑफ 18 जो है इसको हटा दिया गया है। Induces any child to grow from go from any place to, uh, or another to do any act with the intent that such child may be or knowing etc. भाई पूरी तरह से the child is protected, उसे कहीं से कहीं ले जाया गया with the intention कि इसको sexually use किया जाएगा, ठीक है। The section is now section 96. अब आता है 372 which punished selling of minor for the purpose of prostitution etc. ठीक है, तो ये ट्रैफिकिंग का एक वो था, एक्सटेंशन था। अब यहाँ पे भी वही सेम चेंज है, माइनर की जगह चाइल्ड प्रोटेक्टेड है। हालाँकि ये पर्टिकुलर सेक्शन जो था वो जेंडर न्यूट्रल था, बॉय गर्ल दोनों को प्रोटेक्ट करता था, लेकिन again for uniform, uniform purpose and you know for the sake of uniformity that we just discussed, इसको भी चेंज करके चाइल्ड कर दिया है, selling child for the purpose of prostitution. वो चाइल्ड कोई भी हो सकता है, लड़का हो सकती है, लड़की हो सकती है, थर्ड जेंडर भी हो सकता है, बस 18 साल से कम होना चाहिए, ठीक है। हालाँकि 372 भी एग्जैक्टली यही चीज टारगेट कर रहा था, लेकिन थोड़ी और क्लैरिटी इंट्रोड्यूस करने के लिए the word child has been incorporated. Punishment remains exactly the same, 10 साल तक का पनिशमेंट 372 भी देता था और section 96 भी उतना, 98 भी उतना ही पनिशमेंट दे रहा है। ओके, अब हम आते हैं 373, बिल्कुल उसका कॉरस्पॉन्डिंग सेक्शन है, वो सेलिंग को प्रोहिबिट करता है, ये बाइंग को प्रोहिबिट कर देता था। अब बाइंग में भी the same change has been made. The section is now section 19 prohibits the buying of a child, not a minor child, for the purpose of prostitution. तो बच्चे की खरीद बेच प्रोस्टिट्यूशन के पर्पस से 372 और 373 पनिश करते थे। अब now those section are 98 and 99, again the same principle, same context, they prohibit the buying and selling of a child. ठीक है, चलिए अच्छा, यहाँ पे पनिशमेंट भी थोड़ा सा चेंज किया गया है। जैसे this punishment could have extended to 10 years, लेकिन यहाँ पे पनिशमेंट में एक मिनिमम वो लगा दिया गया है। यहाँ पे मिनिमम पनिशमेंट 7 इयर्स होगा। जैसे इसमें कुछ भी हो सकता था, 10 साल मैक्सिमम आप कितना भी दे दो, 10 साल तक का पनिशमेंट, तो वो 1 साल भी हो सकता है, 1 ईयर भी हो सकता है। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो बहुत सारे अब इस चीज़ को कंसिडर किया गया है कि आ, ट्रैफिकिंग का जो पूरा का पूरा रैकेट होता है उसमें कई बार बहुत इन्फ्लुएंशियल लोग भी सामने आ जाते हैं। ठीक है, जब पनिशमेंट को इतना ज़्यादा सब्जेक्टिव और इतना ज़्यादा ओपन टू इंटरप्रिटेशन बना दिया जाता है कि वो 10 साल तक की सज़ा हो सकती है, 10 साल मतलब मैक्सिमम है, 1 से लेकर 10 साल तक की, 6 महीने की भी सज़ा हो सकती है, right. But if you introduce a minimum punishment कि इससे कम सज़ा तो आप देंगे ही नहीं, तो आर्बिट्रेरी इंटरप्रिटेशन का स्कोप बिल्कुल ही खत्म हो जाता है। अब यहाँ पे अगर कोई रैकेट एक्सपोज हुआ और उसमें कोई एक इन्फ्लुएंशियल आदमी एक्सपोज हो गया, तो हो सकता है वो you know by pulling some strings might reduce और गेट अ डिक्रीज्ड पनिशमेंट। अब यहाँ तो जस्टिस नहीं मिला। IPC इस पर्टिकुलर एस्पेक्ट को कंसिडर करने में सक्षम नहीं था। It completely failed to consider the existing society which contains influential, non-influential, all kinds of people, right? But BNS on the other hand is definitely taking that into consideration, and a minimum punishment is introduced in the section 99, जहां पे ये पनिशमेंट 7 साल से कम हो ही नहीं सकता और 14 साल तक जा सकता है। तो 7 टू 14 के विंडो में आप उसे इम्प्रिजनमेंट देंगे, 7 से कम नहीं, 14 से ज्यादा नहीं। ठीक है, तो जो डिस्क्रेशन था पनिशमेंट को काउंट करने का या डिसाइड करने का, वो पूरी तरह से खत्म हो चुका है। ओके, तो ये था हमारे IPC का और BNS का चेंज। आज हमने विमेन और चिल्ड्रन को कवर कर लिया है पूरी तरह से। ठीक है, इसी तरह से धीरे-धीरे हर चैप्टर, हर पार्ट को हम कवर करते जाएंगे इन ईच लॉ। तो आई सिंसियरली होप कि ये सीरीज आपकी मदद कर रही है, आपके, अ, प्रिपरेशन को जो नया डेवलपमेंट है उसके साथ यू नो प्रोपोर्शनल रख रही है। ओके, तो आज का क्वेश्चन है, what is the new term included under section 98 of Bharatiya Nyaya Sanhita? इसका आंसर आप कमेंट में लिख सकते हैं, चाइल्ड, माइनर, चिल्ड्रन, वुमेन। और इसी तरह के अगर आप और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना चाहते हैं जो लेटेस्ट नए जो Criminal Laws हैं उनसे, उन पे बेस्ड हैं, तो आप हमारे इंस्टा हैंडल को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सिर्फ एक क्वेश्चन मैं करा रही हूँ, लेकिन इस तरह के मल्टीपल और तरह के और क्वेश्चंस आप हमारे इंस्टा से प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसका आंसर कमेंट्स में ज़रूर।
you know leave the answer in the comments, I would really appreciate it. तो आज के लिए इतना ही। I sincerely hope that you were able to get all that. बाकी कोई परेशानी, कोई doubt, you can leave it in the comments, I will answer it the next day. ठीक है, तो फिर मिलेंगे साढ़े पाँच बजे इसी तरह के एनालिसिस के साथ। तब तक प्लीज़ अपना ख्याल रखें। Thank you so much, bye bye.